इसकी PTO बहुत ही दमदार है जिसमें आपको 50.3 HP देखने को मिलती है बैक XL EPI के साथ में है हाई कैपसिटी लिफ्ट मिल जाती है बिल्कुल फ्लेट प्लेट फार्म देखने को मिल जाता है डूल एक्टिंग पावर स्टेरिंग मिल जाती है एड़ेस्टेबल फ्रंट एक्सल देखने को मिल जाता है जड़ने के लिए डबुल स्टेप देखने को मिल जाता है सस्पेंड़ क्लच और ब्रेक पाइडल देखने को मिल जाते हैं किसान भाईयों आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट रिविव करने वाले हैं महिंद्रा अरजुन नोवो 605 डियाई आई तो काफी अच्छे फीचर्स आप लोग को इस टेक्टर में देखने को मिल जाते हैं तो सबसे पहले आप लोग टेक्टर का ओवराल लुक वेगरा देख लीजिए फलेट फलेट फार्म है और साइट शिफ्ट के साथ में है अपनी केटेग्री में जब अधर टेक्टर है भाईयों 57 HP के साथ में और कमफर्ट के मामले में इस से अच्छा कोई टेक्टर नहीं है चलिए उपर चलके भी आप लोग को टेक्टर का और आल लुक वेगरा दिख बगारा भी दिखाते हैं तो कुछ इस प्रकार से टेक्टर का डेस बोड़ है उपर से बैठने पर इस प्रकार से टेक्टर का लुक आता है और इस साइड में हैं यह यह लाइट के स्विच वेगरा दिये गए हैं और नीचे इस टॉपर दिया हुआ है यह पायर वाली में इंडिपेंडेंटकि अपर लगएों के साथ में है और यह लिफ्ट लिवर यहां पर साथ में ही आपको दिए गए हैं जहां पर आपको 22 कई जी की लिफ्ट कैप सिटी देखने को मिलती है हाई प्रसेजन लिफ्ट यह बात करें तो सबसे ज्यादा पावरफुल है जो कि नान टर्बो के साथ में है इजी यार के साथ में है भाईयों आप लोग देख सकते हैं और 21 और पीम का भाईयों इसका इंजन है और यह लिफ्ट और कि पावर स्टेरिंग पंप की पोजिशन है बड़ा रीडियेटर देखने को मिल जाता है और यह आठ इंच का ड्राइ टाइप डुवल एलिमेंट एर क्लीनर आपको देखने को मिल जाता है यह कूलेंट रिजर वायर आपको देखने को मिल जाता है यह इजी यार का सिस्टम आप लोगों को देखने को मिल जाता है पूरा दिया हुआ है तो किसान भाईयों चार सिलेंडर 57 HP का अटेक्टर है जहां पर आपको 2100 RPM मिल जाते हैं और 213 NM का हाई उस टार्क देखने को मिल जाता है मतलब काम कैसा भी हो हर एक कंडिशन में बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगा एक बाकी प्लेट फार्म के अगर बात करें तो बिल्कुल फ्लेट प्लेट फार्म देखने को मिलता है साइड शिफ्ट के साथ में 15 फार्वर्ड और 3 रिवर्स गेर के साथ में फुली कांस्टेर्स में टेकनोलोजी का गेर बाक्स आप लोगों को देखने को मिल जाता है पिसान भाईयों यहाँ पर पिछले टायर 16-28 के दिये गए हैं और आगे वाले जो टायर है वो साथ पचास सोला के दिये गए है बाकी सबसे पहले आप लोग यहाँ पर डिस्क्रिप्शन प्लेट देख लीजिए यह महिंद्रा अरजु नोव च्छेसों पांच डियाई की यहाँ पर ब्रांडिंग है च्छेसों पांच डियाई की और पीटियो की अगर बात करें तो 50.3 HP की इसकी पीटियो पावर है भ आपसन वेगर आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे और यह लिफ्ट पट्टी में आपको यहाँ पर चैन देखने को मिल जाती है बेकेंड साइट से कुछ इस प्रकार से टेक्टर का व्यू है तो फिसान भाईयों आप लोगों को यह महिंद्रा और जुन नोवो 605 डियाई आई के फीचर कैसे लगे ज़रूर बताना बाकी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शेयर करना धन्यवाद फिर मिलते हैं किसी एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्का अधर